तो हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? तो दोस्तों आज जो है हम एक जगह के बारे में जानेंगे। वो जगह जो है दक्षिण अमेरिका की एक स्वाधीन जगह, जगह का नाम जो है French Guiana. हाँ दोस्तों, दक्षिण अमेरिका की एक स्वाधीन जगह, जगह का नाम जो है French Guiana. तो दोस्तों चलिए ये जगह की जो नेशनल फ्लैग हम देखते हैं, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चलेगा ये जो है French Guiana की नेशनल फ्लैग जो यहाँ पर दिखाने की कोशिश करी हूँ। ये जगह कहाँ पर है, इंडिया के साथ रिश्ता कैसा है और क्या क्या व्यापार होता है, और ये जगह का अलग एक नाम है, वो नाम क्या है, क्यों राजधानी में सबसे ज्यादा लोग रहता है और फ्रांस क्यों ये जगह को सुरक्षा देता है, फ्रांस जैसा क्यों इतनी ज़्यादा सुरक्षा इस जगह पर नहीं है, और ये जगह के अंदर जो है भारत के वंशोद्भूत बहुत सारा इंसान रहता है कब से और आज के डेट पे जो जो इंसान रह रहा है वो कौन से देश से आया है। इसके अलावा ये जगह क्या यूरोपीय यूनियन का एक मेंबर या सदस्य है और इसरो का क्या प्लान है इस जगह को लेकर, और इस जगह के अंदर जो है एक ऐसा स्थान है जो जगह विश्व रिकॉर्ड तैयार हुआ है। तो दोस्तों मैं आपको एक एक करके सब कुछ डिटेल के साथ बताऊंगा और मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा गूगल मैप की मदद से फुल एच डी और बड़े स्क्रीन पर असल में ये जगह जो है दुनिया के अंदर कौन से हिस्से में मौजूद है। लेकिन उससे पहले प्लीज दोस्तों इस चैनल में पहली बार तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, पास में जो बेल आइकन है दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। कुछ भी कहना तो कमेंट में कह सकते हो। तो दोस्तों हाँ, दक्षिण अमेरिका की एक स्वाधीन जगह, जगह का नाम जो है French Guiana, जिसका आयतन और एरिया अगर हम देखें तो दोस्तों eight three point eight four six वर्ग किलोमीटर ये जगह की टोटल आयतन या एरिया। बड़े बड़े देश की लिस्ट में ये जगह आया है एक सौ सत्रह नंबर पे। तो दोस्तों मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, ये जो है दक्षिण अमेरिका के उत्तर की तरफ स्थित है, जो अटलांटिक महासागर के तट पर आपको नजर पे आ जाएंगे French Guiana. मैं आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, लाल हिस्से से घिरा हुआ जगह जो है वो है French Guiana, जिसके पूर्व में ब्राजील है, पश्चिम में जो है सूरीनाम है और उत्तर में जो है अटलांटिक महासागर आपको नजर पे आ जाएंगे। और ये जो है फ्रांस का एक हिस्सा है। हाँ दोस्तों, फ्रांस का एक हिस्सा है जो दक्षिण अमेरिका के अंदर स्थित है। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, सोलह सौ तैंतालीस का ये मैप है जो मैप आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ये जगह की जो है पहली एक मैप था। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, ये जो है ये जगह की राजधानी जो सबसे बड़ा शहर और सबसे ज्यादा लोग रहता है Cayenne. हाँ दोस्तों, Cayenne जो है इस जगह के सबसे बड़ा शहर और सबसे ज्यादा लोग रहता है। तो दोस्तों इस जगह जो कॉलिंग कोड है वो प्लस फाइव नाइन फोर और इस जगह जो पानी है टू परसेंट। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा ये जगह की जो है हेड क्वार्टर, क्योंकि इस जगह से जो है इस जगह को सुरक्षा दिया जाता है। हाँ दोस्तों, ये जो जगह आपको नजर पे आ रहा है ये जो है मैं इमेज के थ्रू दिखाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों हाँ, ये जो है French Guiana को सुरक्षा देता है इस हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर से। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, आप ध्यान से देख लीजिए। तो दोस्तों राजधानी में सबसे ज्यादा लोग इसीलिए रहता है क्योंकि अमेज़न जंगल की एक हिस्सा जो है French Guiana के बड़े हिस्से को कब्जा करके रखा है। तो दोस्तों मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, आप ध्यान से देख लीजिएगा। और इस जगह की जो बहुत सारा इंसान जो है French Guiana नहीं बुलाता है, इसके बदले में जो है इसे गुयान बुलाता है। और ये जगह को जो है फ्रांस सुरक्षा देता है, क्योंकि फ्रांस इसलिए सुरक्षा देता है, ये जो है फ्रांस का एक हिस्सा है, लेकिन फ्रांस जैसा ऐसा सुरक्षा यहाँ पर नहीं होता है। फ्रांस का वायुसेना, स्थल सेना, फ्रांस का नेवी जो है हर समय यहाँ पर एक्टिव रहता है और यहाँ पर दो हज़ार से ज़्यादा यहाँ पर जो है फ्रांस की सेना हर समय जो है मूवमेंट करता है। इसके अलावा कुछ जगह पर जो है फ्रांस की यहाँ पर जो है पुलिस चौकी भी आपको नजर पे आ जाएंगे। यहाँ पर पॉपुलर खेला जो है वो है फुटबॉल खेला। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ। ये जो है French Guiana की राजधानी Cayenne के ऊपर स्थित है सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट मैं आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ। इसके अलावा जो है French Guiana के अंदर बहुत सारे जगह पर जो है आपको एयरपोर्ट नजर पे आ जाएंगे। तो दोस्तों एक एक करके मैं आपको दिखाऊँ, लेकिन उससे पहले ये देख लीजिए, ये जो है सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो French Guiana की राजधानी Cayenne के अंदर स्थित है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है एक फुटबॉल टीम है जो French Guiana national football team, यहाँ पर जो है बहुत सारा इंटरनेशनल मंच पर जो है खेला है ये टीम। तो दोस्तों हमेशा दो हज़ार से ज़्यादा सेना वाहिनी यहाँ पर मौजूद रहता है, क्योंकि यहाँ पर सुरक्षा की बहुत कमी है, क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत गलत गलत काम की एक्टिविटी यहाँ पर जो है हुआ है। आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ जो सूरीनाम के साइड में जो बॉर्डर है। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ सूरीनाम के पास और गायना के पास जो है एक ऐसी जगह है जो सूरीनाम दावा करता है वो जगह उसका है और गायना दावा करता है, जो French Guiana दावा करता है वो उसका है, क्योंकि अभी अगर हम देखें वो जो है फ्रांस के कब्जे में अभी भी स्थित है। आप ध्यान से देख लीजिए, ये जो है सेकंड सबसे बड़ा शहर मैं आपको दिखा रही हूँ जो French Guiana की, जो सूरीनाम के तट पर स्थित है। आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं है, लेकिन आज के डेट पे अगर हम देखें तो दोस्तों यूरोपीय यूनियन के हर सदस्य जो है French Guiana को यूरोपीय यूनियन का हिस्सा मानता है, इसलिए बहुत सारा मदद भी इसे मिलता है। यहाँ पर भारत के वंश के लोग जो है नाइनटीन फोर्टी एट से जो है रह रहा है, तब जो है तीस हजार से ज्यादा जो है यहाँ पर काम करने के लिए आया था। तब जो है साउथ इंडियन की बहुत सारा यहाँ पर इंसान इस जगह पर काम करने के लिए आया था। लेकिन आज के डेट पे अगर हम देखें यहाँ पर भारत के वंश के तो लोग हैं, लेकिन वो जो है ये जगह के आसपास के देश से आया है, जैसे कि सूरीनाम से आया है, टोबाको से आया है इस जगह पर। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर छोटे छोटे आइसलैंड और छोटे छोटे झील आपको नजर पे आ जाएंगे। तो दोस्तों भारत के साथ जो है इस जगह की कम्युनिकेशन अच्छे रखने के लिए यहाँ पर जो है इसरो ने एक सैटेलाइट सेंटर लॉन्च करने की यहाँ पर कोशिश चल रहा है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं ये जगह के साथ जो है भारत का रिश्ता बहुत ही गहरा है और इसलिए जो है इस जगह की कह सकते हो सबसे ज़्यादा सामान और सबसे ज़्यादातर चीज़ जो है यहाँ पर खरीदता है इंडिया। इसके अलावा मैं आपको बता दूं इंडिया के साथ जो जो व्यापार होता है वहाँ पर जो है फार्मास्यूटिकल सर्वप्रथम है। इसके अलावा यहाँ पर रहता है दवा, इसके अलावा टेक्नोलॉजी, education, खाना, ईंधन, बहुत सारा चीज़ जो है लेन देन होता है दोनों जगह के बीच, मतलब भारतवर्ष और ये जगह के बीच। मैं आपको दिखा रही हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए। ये जो है ब्राजील के साइड के बॉर्डर में आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ और ये जो जगह आपको नजर पे आ जाएंगे ये जगह को जो है विवादित माना जाता है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये फ्रांस के कब्जे में अभी भी है। इस हिस्से को जो है सूरीनाम अपना मानता है, लेकिन French Guiana जो है इस हिस्से को अपना मानता है। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, वो हिस्सा मैं आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ। तो दोस्तों चलिए French Guiana की जो नेशनल एंथम, पॉपुलेशन, इंडियन कितने रहते हैं French Guiana के अंदर, हम एक एक करके सब कुछ देख लेते हैं। आप ध्यान से देख लीजिए French Guiana की जो है नेशनल एंथम लिख दिया हूँ, ये जो है फ्रांस के नेशनल एंथम आपको नजर पे आ जाएंगे। इसके अलावा इस जगह की जो ऑफिशियल नाम वो भी यहाँ पर लिख दिया हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चलेगा। और इस जगह की सबसे बड़ा शहर, सबसे ज्यादा लोग रहता है, राजधानी में आपको दिखा रही हूँ Cayenne आपको नजर पे आ जाएंगे। अगर हम भाषा की बात करें तो वो जो है फ्रांस। इसके अलावा मैं आपको बता दूं धर्म की बात करें ये जो है क्रिश्चियन। आज के डेट पे French Guiana की जो प्राइफेक्ट उसका नाम जो है Thierry Queffelec और आज के डेट पे प्रेसिडेंट ऑफ the assembly उसका नाम जो है Gabriel Serville. आज के डेट पे इस जगह की जो है प्रेसिडेंट वो फ्रांस के भी प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो और French Guiana की आज के डेट पे जो प्राइम मिनिस्टर वो फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर उसका नाम जो है गाब्रिएल एटल। मैं आपको ये सारे इंसान की इमेज में आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, आप ध्यान से देख लीजिए। करेंसी जो यूरो में यहाँ पर जो है करेंसी है। इसके अलावा पॉपुलेशन की बात करें तो French Guiana की जो पॉपुलेशन वो जो है तीन लाख बारह हजार और यहाँ पर इंडियन पॉपुलेशन पंद्रह हजार से ज्यादा जो है यहाँ पर इंडियन रहता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा French Guiana दुनिया के अंदर कौन से हिस्से में मौजूद है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो है अटलांटिक महासागर के तट पर स्थित है French Guiana और ये जगह को घिर कर रखा है ब्राजील और सूरीनाम। तो दोस्तों हाँ, जो दक्षिण अमेरिका के अंदर एक छोटा सा फ्रांस का हिस्सा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक ग्राफ के थ्रू दिखाने की कोशिश करूंगा, आप ध्यान से देख लीजिए। जो नीचे की तरफ जो लाल हिस्सा आपको नजर पे आ जाएंगे वो जो है French Guiana आपको नजर पे आ रहा है ना। तो दोस्तों हाँ, राजधानी के आसपास बहुत खूबसूरत शहर और यहाँ पर जो है सरकारी दफ्तर में आपको दिखाने की कोशिश करूंगा इमेज के थ्रू, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चलेगा। देखा हाँ दोस्तों, तो दोस्तों एक समय यहाँ पर जो है पर्यटक ज्यादा आता था, लेकिन एक समय ऐसा समय आया है जहां पर पर्यटक जो है यहाँ पर घट गया है। तो दोस्तों फ्रांस का कुछ हिस्सा जो बहुत सारे जगह पर स्थित है, जो हर महादेश के अंदर जो है फ्रांस का हिस्सा स्थित है छोटे छोटे हिस्से करके। तो दोस्तों ये जो है टेरिटोरी और ये टेरिटोरी जो है कभी कभी विवादित जगह पर भी स्थित होता है। तो दोस्तों कैरिबियन सागर के अंदर जो है बहुत सारा फ्रांस का छोटे छोटे हिस्सा भी है। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, ये जो है French Guiana की एक ऐसी जगह जिस जगह की साइड पर जो है French Guiana की सुरक्षा दफ्तर या कह सकते हो डिफेंस सेंटर मौजूद है। मैं आपको वो भी दिखाने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं French Guiana के बहुत सारा छोटे छोटे आइसलैंड भी मौजूद है जहां पर पर्यटक जाता आता है। आप ध्यान से देख लीजिए इस जगह के सरकारी पद में रहने वाले दो इंसान की इमेज मैं आपको दिखा रही हूँ। तो दोस्तों हाँ, फ्रांस की जो new prime minister Gabriel Attal, जिसका उम्र कह सकते हो थर्टी फोर ईयर, जो पृथ्वी के अंदर सबसे कम उम्र की प्राइम मिनिस्टर गाब्रियल एटेल। और सेकंड जो है फिनलैंड की पूर्व प्राइम मिनिस्टर साना मारी, जिसका उम्र है थर्टी एट ईयर्स। तो दोस्तों नाइन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में जो है फ्रांस की नया प्राइम मिनिस्टर गाब्रियल एटेल बना है। तो दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, बड़ा चर्च मैं आपको दिखा रही हूँ जो राजधानी के अंदर स्थित है। तो दोस्तों ये जो है French Guiana की डिफेंस सेंटर मैं आपको दिखा रही हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चलेगा। तो दोस्तों चलिए French Guiana की जो पॉपुलर डिश, हाँ दोस्तों French Guiana की हर एक इंसान जो है वो डिश को पसंद करता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको वो डिश दिखाती हूँ। वो डिश जो है आपको देखने के बाद आपको पता चलेगा बहुत ही पॉपुलर है डिश है, आप ध्यान से देख लीजिए इस जगह की, है ना। हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस जगह की सबसे बड़ा स्टेडियम मैं आपको दिखा रही हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चलेगा। ये जो है फुटबॉल स्टेडियम आपको नजर पे आ जाएंगे जो French Guiana के अंदर स्थित है। तो दोस्तों चलिए यहाँ की जो क्लाइमेट चेंज ये जो है एक ग्राफ के थ्रू मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कौन कौन सी जगह पर जो है ठंडी है, कौन कौन सी जगह पर गर्मी है और कौन सी जगह पर जो है कौन सी टेम्परेचर है। तो दोस्तों आपको पता चलेगा इस ग्राफ की मदद से, आप ध्यान से देख लीजिए, एक ग्राफ मैं आपको दिखाने की कोशिश करी हूँ। तो दोस्तों हाँ, ये जो है ऐसी जगह पर स्थित है जो प्रकृति बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर रहता है। हर समय यहाँ पर जो प्राकृतिक बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, तो मैप में आपको दिखाने की कोशिश करें जो French Guiana की है। तो दोस्तों French Guiana की एक हिस्सा जो है world रिकॉर्ड तैयार किया है। तो दोस्तों इसके पीछे का कारण अलग है, क्योंकि मैं आपको बता दूं ये जगह की एक प्रतिवेशी छोटा आइसलैंड कंट्री है, वो कंट्री का नाम जो है केप वर्दे। तो दोस्तों हाँ, वो अफ्रीका महादेश के अंदर आता है। केप वर्दे से French Guiana तक जो है एक रूट है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं वो रूट से जो है पांच इंसान एक बोट, जो बोट का नाम रोस बोट, तो दोस्तों वो बोट से पांच इंसान जो है यहाँ पर आया है। तो दोस्तों पांच इंसान के अंदर जो हेड था उसका नाम जो है डूनकैन रॉय। तो दोस्तों वो जो है French Guiana आया है केप वर्दे से। तो दोस्तों ये जो आया है एक छोटा सा बोट लेकर आया है अटलांटिक महासागर के ऊपर जो है ये छोटा सा बोट यहाँ पर इस्तेमाल करके आया है। तो दोस्तों सबसे कम उम्र की वो इंसान है, सत्ताईस इयर्स की है। और ये जो है समय लगा है केप वर्दे से French Guiana आने तक, जो अटलांटिक महासागर के ऊपर से सत्ताईस डेज, हाँ दोस्तों यहाँ पर जो है सत्ताईस डेज सोलह घंटा यहाँ पर पचास मिनट लगा है। तो दोस्तों ये जो है world रिकॉर्ड तैयार हुआ है उन्नीस जनवरी से सोलह फरवरी तक जो है दो हज़ार अठारह में ये जो है कारनामा किया है। हाँ दोस्तों उन्नीस जनवरी से सोलह फरवरी दो हज़ार अठारह में जो कारनामा किया है और ये जो है world रिकॉर्ड तैयार किया है, जो अटलांटिक महासागर के ऊपर से केप वर्दे से French Guiana तक आया है। पांच इंसान इसके पहले जो है डूनकैन रॉय ये जो है कह सकते हो उसका हेड था। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया हूँ French Guiana के संपर्कित सब कुछ। और भी देश के बारे में अगर आपको जानना है तो दोस्तों प्लीज इस चैनल में पहली बार तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, पास में जो बेल आइकन दबा के ऑल पर सेलेक्ट करना, कुछ भी करना तो कमेंट में कह सकते हो। ये जगह की और भी बड़े बड़े देश की बड़े बड़े न्यूज जानने के लिए इस चैनल की जो कम्युनिटी पोस्ट वहां पर नजर रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।